कोबिड महामारी के दुरान स्वास्ते विवाग में तैनात 102 और 108 करमचारियों की दिनराद सेवाईं देने पर आज हमिरपूर जिला प्रशाशन ने चालक और करमचारियों को प्रशाश्ची पत्र देकर सम्मानित किया है इस मौके पर देशवता बनिक ने सम्मान पाने वाले करमचारियों को बदाई देते हुए कहा कि आगे भी विविश्ये में इसी तरह अपनी सेवाईं जारी रखें वहीं जिला प्रशाशन के दौरा सम्मानित किये जाने पर स्वास्ते भाग के कर्मचारी ने भी प्रशाशन का अभार जताया है DC देश्वित अबनिक ने कहा कि COVID महामारी के दौरान एंबुलेंस के चालक और कर्मचारी के दौरा बहतर काम किया गया है और मरीज़ों को सुरक्षित अस्ताल पहुंचाने में बढ़िया सेवाइं दी गई है COVID महामारी के दौरान अच्छी सेवाइं देने वाले अस्तालों में तैनात एंबुलेंस में सेवाइं दे रहे चालक और कर्मचारी को सम्मानित किया गया है उन्होंने कहा कि ये ऐसे COVID योद्ध हैं जो की नजरों के सामने रहते हैं लेकिन सम्मानित नहीं किये गये थे जिन्हें आज जिला प्रशाष्न के ओर से सम्मान किया गया है हम लोग कभी भी बिमार पढ़ते हैं होस्पिटल जाना होता है तो सबसे पहले हम आपनी है उसमें बहुत ज़्यादा एहम भूमिका हमारे अंबुलेंस के जो कर्मचारी है जाहे वो पाइलेट हो एम्ट हो जो फर्स्ट रस्पॉंडर होते हैं कहीं से भी कोई डिस्ट्रस को ब्लाइज घाती है और पेशन को हस्पिटल में शिफ करना होता है तो क्रिटिकल पेशन्स को भी तुरंच प्रभाव से जबता तो हॉस्पिटल नहीं पहुंचता है यॉस तब तक के जो उसमें इंटी और फाइलेट के हवाले होते हैं पेशन्स और उनको सेफ री उनकी स्थिति जो ताकि टिटोरेट ना हो इस तरह से उस्थिति में पहुंचाना और उसके बाद ही पेशिंट का उपचार्ज हो है हॉस्पिडिल मों पाता है चाहे एम्टी के तौर पे हैं चाहे एम्बूलेंसे पायट के तौर पे हैं या ड्रॉबबैक वेहिकल्स के तौर पे हैं और यह ऐसे COVID-19 वारियर्ज हैं जो अकसर हमारे नजरों के चे रहके काम करते हैं हमारे ध्यान में नहीं आते कई बार तो यह बहुत ज़रूरी है कि हम योगदान को भी रेकिगनाइज करें और इनको आप रुचाहिद करें कि इस तरह की अच्छी सेवाएं वो देते आ रहे हैं उसी को